भारत और बांग्लादेश के बीच कोलकाता में खेले जा रहे डे नाइट टेस्ट मैच के दूसरे दिन बड़ा हादसा हो गया, जिसे देखने के बाद स्टेडियम में मौजूद दर्शक भी हैरान रह गए। हालांकि भारत के लिए अच्छी बात यह है कि भारतीय टीम काफ़ी मजबूत स्थिति में पहुंच चुकी है। भारत की तरफ से कप्तान विराट कोहली ने शानदार शतक जड़ा। इसके अलावा चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे ने भी अर्धशतकीय पारी खेली। पूरे मैच में भारतीय गेंदबाजों ने दमदार प्रदर्शन किया। पहली पारी में 5 विकेट चटकाने वाले तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा की कहर बरपाती गेंदों के सामने दूसरी पारी में भी बांग्लादेशी बल्लेबाजों ने घुटने टेक दिए। दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने उतरी बांग्लादेशी टीम को पहले ओवर में ही ईशांत शर्मा ने सैडमैन इस्लाम को 0 रन पर आउट कर भारत को पहली सफलता दिलाई। इसके बाद तीसरे ओवर में भी ईशांत शर्मा ने मोमिनुल हक को 0 रन पर आउट कर बांग्लादेश को दोहरा झटका दिया। मात्र 13 रन पर 4 विकेट गंवाकर बांग्लादेशी टीम पारी की हार से बचने के लिए संघर्ष कर रही है। इससे पहले आज कप्तान विराट कोहली ने 136 रनों की शतकीय पारी खेली। हालांकि एक समय ऐसा लग रहा था कि कोहली दोहरा शतक बना लेंगे, लेकिन बांग्लादेशी गेंदबाज इबादत हुसैन की गेंद पर तैजुल इस्लाम ने अविश्वसनीय कैच पकड़कर कोहली की पारी का अंत कर दिया। स्टेडियम में मौजूद दर्शकों समेत खुद कप्तान विराट कोहली भी यह अद्भुत कैच देखकर हैरान रह गए। डाइव लगाकर कैच पकड़ने वाले तैजुल इस्लाम जिस तरह मैदान में गिरे, गंभीर चोट भी लग सकती थी। गनीमत यह रही कि तैजुल को किसी तरह की कोई गंभीर चोट नहीं आई।